आज से गुरुकुल का जो भी निर्माण कार्य सारा बनाने का काम आज से शुरू करेंगे। तो इस उपलक्ष्य को लेकर के हम सब सुंदर साथ इकट्ठे हमारे बीच में श्री प्राणनाथ ज्ञानपीठ सरसावा से पूज्य राजन स्वामी जी भी उपस्थित हैं। तो स्वामी जी से निवेदन करेंगे कि स्वामी जी, आप इस कन्या गुरुकुल को लेकर के यहाँ उपस्थित सभी सुंदर साथ और कन्या गुरुकुल की बालिकाएँ और हम सब सुंदर साथ को इस विषय को लेकर के संबोधित करें।
प्राणाधार सुन्दरसाथ जी, तैतरीय उपनिषद में एक बहुत ऊँची बात कही गई है। सत्यम ज्ञानम अनंतम ब्रह्म। उस परमात्मा की तीन विशेषताएँ हैं, सत्य, ज्ञान स्वरूप और अनंत। जो सत्य है, वही ज्ञान स्वरूप है और वह अनंत है। वेद कहता है सत्यन उद्भित्ता भूमि। यह सारी सृष्टि किससे टिकी हुई है? सत्य से टिकी हुई है। जो सत्य है वही तो ब्रह्म है और वही ज्ञान स्वरूप है। आज हिंदू समाज बहुत भटक गया है। वह नहीं समझ रहा है कि यदि इस मानव जाति से ज्ञान हट जाएगा तो उसका अस्तित्व कैसे रहेगा। जिस परमात्मा को हम कहते हैं कि वो सत्य है, प्रज्ञानम ब्रह्म कहते हैं, सत्यम ज्ञानम अनंत ब्रह्म कहते हैं, उसके ज्ञान का संरक्षण करने, उसके प्रसार की दिशा में कोई कार्य जैसा चाहिए वैसा विधिवत नहीं हो पा रहा है। हम सोचते हैं कि केवल सुंदर मंदिर बना लेंगे, सोने के छत्र चढ़ा लेंगे, हीरे मोतियों से अपने आराध्य की मूर्ति को सजा देंगे तो सच्चिदानंद परमात्मा हमारे ऊपर विशेष कृपा कर देगा। यह हमारी बहुत बड़ी भ्रांति है। जब तक हर हृदय के अंदर उस सच्चिदानंद परमात्मा का दिया हुआ ज्ञान विद्यमान नहीं होगा, तब तक इस मानव जाति की संरक्षण नहीं किया जा सकता। आप देखिए कि हर देश ने अपनी सुरक्षा के लिए बड़े बड़े अस्त्र शस्त्र बनाए हैं, लेकिन इन्हीं अस्त्र शस्त्रों से संभव है विश्व युद्ध में सारा संसार कहीं लड़कर विनाश को प्राप्त न हो जाए। मानव जाति को संरक्षण कोई दे सकता है, रक्षा कर सकता है तो केवल ज्ञान और सत्य पर अवलंबन। इसलिए अक्षरातीत श्री प्राणनाथ जी की ब्रह्मवाणी तो अवतरित हो गई आज से 400 वर्ष पहले, लेकिन यदि उसका ज्ञान हर मानव जाति के एक एक व्यक्ति के अंदर नहीं फैला तो हम कैसे आशा कर सकते हैं कि संसार का कल्याण होगा। हम वेदों में पढ़ते आए हैं कि नारी निर्मात्री भवती, लेकिन नारी को यदि हमने केवल चूल्हा चक्की तक ही सीमित रख दिया, उसके हृदय में ज्ञान का प्रकाश नहीं किया, तो जो पथ प्रदर्शिका है, जो संन्यासी को जन्म देती है, बड़े बड़े विद्वानों को जन्म देती है बड़े बड़े वीरों को देती है, वही अशिक्षा के अंधकार में भटकती रहेगी तो कैसे संभव है कि महान विभूतियाँ पैदा होती रहेंगी। इसलिए पहली प्राथमिकता है कि हमारी बालिकाएँ आने वाले समय में विदुषी बने। इसी उद्देश्य से को ध्यान में रखकर इस प्राणनाथ बालिका विद्यालय का निर्माण करने की हमारी योजना है। आप सब सुंदर साथ, मैं देख रहा हूँ 400 वर्षों से 400 मंदिरों का निर्माण कर चुके हैं, अभी भी करते करने की योजना में हैं आप। लेकिन आपके इन 400 मंदिरों में मुझे नहीं लगता कि 40 भी विद्वान होंगे। 40 का मैं कहता हूँ 10 भी ऊँचे स्तर के विद्वान नहीं है। 10 तो क्या, राष्ट्रीय स्तर पर बोलने वाले हमारे पास 5 भी वक्ता नहीं है। क्योंकि आप ये सोचते हैं कि हम सुंदर सुंदर मंदिर बना देंगे तो साक्षात अक्षरातीत के चरण कमल पड़ जाएँगे। वाणी कहती है, हक इलम जित पहुंचिया तित अर्श हुआ दिल हक। यदि हृदय में राज्य का ज्ञान ही नहीं हुआ, प्रेम की धारा ही नहीं बनी, तो हमारा दिल धनी का अर्श कहाँ से हो सकता है? अवश्य हो सकता है। हम बड़े बड़े भंडारे कर सकते हैं, अच्छे अच्छे खीर पकवान बना करके खा सकते हैं, बहुत बड़ा फंड बैंकों में जमा कर सकते हैं आश्रमों और मंदिरों के नाम से, लेकिन ज्ञान की धारा का को अवरुद्ध कर देंगे, प्रेम की धारा को आप बहने ही नहीं देंगे, तो आप समझिए सारी मानवता के लिए संकट खड़ा होगा और जागनी पर भी प्रश्न चिन्ह खड़ा होगा। इसलिए मैं सबसे आशा करता हूँ कि हर सुंदर साथ इस महान कार्य में अपने तन मन धन का सहयोग करें। आप सोचेंगे कि ये फिजूल खर्ची है, हमारे घर के ऊपर इतना बजट है तो हम कहाँ से देंगे। मैं आपके लिए एक सरल सा मार्ग बताता हूँ। इस गुरुकुल के निर्माण में संभवतः एक वर्ष डेढ़ वर्ष तक लग सकते हैं। यदि हजार सुंदर साथ जिनका वेतन पचास हजार है, पच्चीस हजार है, वे आसानी से एक हजार तो निकाल ही सकते हैं। हजार सुंदर साथ एक एक हजार जमा करते हैं तो प्रति माह दस लाख रुपए इकट्ठे होंगे और बारह महीनों में एक करोड़ बीस लाख रुपए सरलता से एकत्रित हो जाएँगे। आप सोचिए डेढ़ वर्षों में कितनी धनराशि एकत्रित हो सकती है। यदि मैं जानता हूं कि एक हजार सुंदर साथ इसके लिए तैयार नहीं होंगे, पाँच सौ तो सुंदर साथ तैयार हो सकते हैं। और जिनके पास अधिक धनराशि की आय है, कोई किसी के घर में एक लाख की आमदनी है, किसी के घर में पचास हजार की आमदनी है, तो वर्ष केवल एक वर्ष के लिए कोई दो हजार दे, कोई तीन हजार दे, तो पाँच सौ सुंदर साथ भी इसके लिए कटिबद्ध हो जाए तो बिना किसी पर आर्थिक बोझ पड़े हुए गुरुकुल का निर्माण आसानी से कार्य हो, हो जाएगा। आप बड़े बड़े भंडारे करते हैं, शादी विवाह में आप पचास पचास लाख अकेले खर्च कर देते हैं, तो उसका कोई सार्थक परिणाम नहीं निकलने वाला है। खिलाते हैं पिलाते हैं, उससे मानवता का कुछ भला नहीं होने वाला है। लेकिन आपने ज्ञान का बीज जो बोया, यहाँ से जो बच्चियाँ कल को विदुषी बनेगी, सारे संसार में ज्ञान का प्रकाश करेंगी, तो वही आपकी कीर्ति हमेशा के लिए अक्षुण्ण रहेगी। वो सबसे बड़ी सेवा है। इसलिए चाहे कोई किसी विचारधारा को मानता हो, किसी भी स्थान से जुड़ा हो, किसी भी गुरु से जुड़ा हो, उसकी अपनी आस्था है, लेकिन जिसके हृदय में अक्षरातीत के लिए प्रेम है, श्री जी की वाणी के लिए प्रेम है, मैं सबसे अपेक्षा करूंगा कि वो यथाशक्ति मासिक सेवा में प्राणनाथ बालिका विद्यालय के गुरुकुल के खाते में भेजना शुरू करें। अपनी श्रद्धा के अनुसार जिसके पास कम धनराशि हो वो भी भेजे, ताकि डेढ़ वर्ष के अंदर ये बालिका विद्यालय का निर्माण कार्य अविलंब पूरा हो सके। राज जी आपके ऊपर अपार कृपा की वर्षा करेंगे। यदि आप ब्रह्मवाणी के प्रसार में ये जो एक मील का पत्थर सिद्ध होने जा रहा है ये गुरुकुल, आप इसकी संरचना में सहयोग देते हैं तो मैं धामधनी से प्रार्थना करूंगा कि राज जी सबको विवेक दें, ताकि जो अपना धन निरर्थक कार्यों में खर्च कर रहे हैं, मंदिरों को केवल राजमहल बनाना चाहते हैं, वो सोचते हैं कि हम राजमहल जैसा सुंदर बना देंगे तो राज्य के चरण कमल पड़ जाएंगे। उस भ्रांति से निकलें और इस महान कार्य में अपना योगदान दें। प्रणाम जी।